कि हेलो दोस्तों आप सब केसे हो आयए हूब आप सबस्चे होंगे दोस्तों सबसे पहले आप सबका मैं सुकरिया अधा करता हूँ आप सबके प्यार की वज़ा से इस चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर पूर हो चुके हैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद सुकुरिया और दोस को सीख लिया दोस्तों तो आप अच्छा ट्रेडर बन सकते हैं आपका प्रोफिट लगातार होगा और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कहां पे इंट्री लेनी है कहां पे आपको इंजिट करना मतलब कि कंडल लिश्टिक जब आप वहां पे सीखें के तो मैं आपको वहां पे बताऊंगा कि आपको कहां पे इंट्री लेनी है कहां पे आपको इस्टो प्लूस लगाना है आपको सारी चीजें वहां पे जानकर आपको मिलेगी ठीक है तो आप इस वीडियो को लाश्टर देखो और भाई लोग ये कंडल लिश्टिक पैटन का पार्ट 3 है ठी तो आप जाके प्लिश्ट चेकर लो एक पार्ट बना दिया है व्यकौन का तिसरा पार्ट ठीक है तो आप जाके सिख लो और अगर आप इस बीडियो पर आगए हो तो आप सबसे पहले इससे शीख लो आप समझ लो कि कैसे काम करते हैं तभी दोस्तों आपको समझ में आए तो चलिए वीडियो को सुल करते हैं और आपको बताते हैं अब दोस्तों यहां पर मैं आपको बताता हूं कि कौन से कंडल है कैसे काम करते हैं कहां पर आपको यूज करना है दोस्तों आप इससे बहुत कुछ सीखने वाले हैं दोस्तों क्या होता है कि ज्यादा तर लोग क्या पर दिखती हैं और अगर आपको यह चार्ड पर दिखती हैं आपको मैं अभी बताऊंगा ठीक है आपको दोस्तों मैं इस कंडल को चार्ड पर दिखाऊंगा डीमेट अकाउंट पर ठीक डीमेट अकाउंट वाले चार्ड पर आपको दिखाऊंगो चल की वहाँ पर कैसे बनत कि ये वाली candle एक दिन की है ठीक है तो हमें ये candle ये बता रही है कि एक दिन के अंदर में market में क्या हुआ है मतलब कि market में buyer थे या seller मार्केट uptrend थी या downtrend थी हम ये candle बताती है ठीक है तो यहाँ पे आपने ये समझ लिया कि हमें candle क्या बताने कोचिस करती है ठीक हमें क्या बताती है अब दोस्तों हम यहाँ पे इस morning star को समझते हैं कि यह कैसे काम करता है suppose मानों कि यहाँ से market नीचे की तरफ आ रही ठीक है उसके बाद यहाँ पे आपको यह morning star candle बनती हुए दिखेगी ठीक है तो आपको यहाँ पे क्या समझना है यहाँ पे जो जीता है उसी कीतरफ ट्रेंड जाता है जैसे मानों की यहाँ लोग मार्केट को नीचे ले जाने की कोजिस करेंगे लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक सपोर्ट है ठीक है तो यहाँ सपोर्ट पे क्या होता है कि यहाँ पे सेलर लोग कम है ठीक है तो यहाँ पे जब सेलर कम हो जाते हैं जब यहाँ पे बायर ज्यादा हो जाते हैं तो मार्केट उपर जाती है ठीक है तो यहाँ पे देखो हमें य लेना है कहां पे आपको एक्जिट करना है कहां पे आपको लगाना है आपको सब बताऊंगा लाइव चार्ड में ठीक है तो चलिए देखते हैं तो यहां पे देखो दोस्तों मैं निप्टी के चार्ड में आ गया हूं दोस्तों मैंने अपने डीमेट अकाउंट में चार्ड क और आपको लाइव दिखाता हूं कि चार्ट पर यहां कैंडल कैसे बनती है मौनिंग इस्टार ठीक है आपको मैं दिखाता हूं मौनिंग इस्टार का सच क्या है तो यहां पर देखो अगर आपने जान लिया आपको पता चल गया तो आप बहुत अच्छा पोगेट बना है मतलब कि आपको ऐसे मौनिंग इस्टार दिखेगी ठीक है आपको मौनिंग इस्टार को ध्यान रखना होगा यहां पर देखो एक बोटम है ठीक है अगर दोस्तों किसी कंडल पर बोटम है सपोर्ट है तो वहां से मार्केट 99 परसंट चांस है कि मार्केट ऊपर जाएग चरकित हमार्केट तो यहां पर देखो मैं आपको सपोर्ट दिखाता हूं कहाँ सपोर्ट है यहां से मार्केट यह यहरा सपोंट पर देखो एक मौनिंग श्टार कंडल और बनी होई आपको धियान रखना होगा कि एक बन्सक्राँ जोटी अच्वटि यहां Bizim O तो candle बनी लेकिन दोस्तों यहां पे फिर भी आपको थोड़ा सा मोब यहां पर करना होगा थीक है तो श गोस्तो पे करती हैं जहां पर कोई support या बोटम या बोटम हो तो आपको support और ध्यार में रखकर है आपको trade करना या ठीक है अब मैं आपको बताता हूं कि आप कहां पर चोट अंदी करेंगे आप arrived डेंगे अपने उसके बाएप Maine लेका कुछlarını के आपको लोग पे आपक इस पर यहां पर चनल Вс早 आपको यहां रखना हो कि आपको ब्लिएना है ठीक है उसके बाद यहां पर आप entry कहां पे लेंगे मैं आपको बता देता हूँ ठीक है तो आप इस resistance पे देखो यहां पे आपको एक resistance मिल जाएगा इसके morning वाली star के candle के high को जब यह green candle ब्रेक करती है तब यहां पे आपको entry खट दे ले लेना है ठीक है यहां पे आपको सबसे पहले support और resistance लगा लेना है उ आपको move मिल जाएगा यहां पे आपको हो जाएगा target ठीक है यहां तक तो यहां पे आप अपना एक छोटा छोटा टार्गेट बना के आप profit बना सकते हैं ठीक है तो आसर करता हो कि आपको यह candle समझ में आ गई आपको समझ में आ गया होगा कहां पे आपको इस्टोप्लोस ल यहां रखनाओगा morning doji star ठीक है मैंने दोस्तों जो आपको इससे पहले वाली candle बताया दोस्तों वैसे ही candle है ठीक है नाम भी दोस्तों वैसे है बस थोड़ा सा फ़रक है दोस्तों यह डोजी है ठीक है तो आपको कहां पर कैसे दिखेगी कैसे आपको समझना है यहां पर देखो बने गी सकते हैं काहा तक जाएगी इसवाली candle के 50 परसंट तक आएगी वहां पर जाकि ये candle close हो जाएगी ठीक है 50% पर close होना चाहिए तब कि दोस्तों ये काम करेगी candle ठीक है तो आपको इतना ध्याँ रखना होगा ठीक है यहां पे हम अगली candle को समझ रहते हैं ठीक है अगली वाली सेम candle वहीं से है बस यहां पर फरक क्या है कि जो यह green वाली candle बनी ही यह थोड़ा सा बड़ी बन गई है होए जो ढरेड वाली कांडल है मतलब कि फर्षट वाली केंडल है उसके high को यह बिलेक करके यहां पर चली गई है ठीक है यहां पे इसने high माई है यह ठीक है डोजी स्टार और यहां पर देखो आपका इस्टोब्लोस कहां रहेगा और यहां पर देखो यह आपकी हो गई कंडल ठीक है आपने यहां पर कंडल देखा कि मार्केट नीचे से आ रहे थी यहां पर कंडल बनी उसके बाद यहां से मार्केट गई ऊपर ठीक है तो आप ऐसे प्रोफिट बना सकते हैं ठीक है आपको बेट करके देखना होगा कि कहां पर यह सटप बन रहा है जहां पर सटप बने वहीं पर आप इंट्री ले लो ठीक है और भाई लोग अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना सेर करना कमेंट करना हमें कमें करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लेगी ठीक है तो जो मैं आपको स्ट्रेजी बता रहा हूं यह काम करती है लेकिन आपको थोड़ा सा बेट करना होगा तो अब चलिए मैं आपको मिलता हूं निश्ट वीडियो में